Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज का ये वीडियो ये है सर्वाद सर्वाधिकारवाद, टोटलिटेरियन। सर्वाधिकारवाद एक राजनीतिक विचारधारा के रूप में बीसवीं शताब्दी में विकसित हुआ। यद्यपि इसकी विशेषताएँ और प्रवृत्तियाँ सदैव विद्यमान थी, किंतु इटली में मुसोलिनी और जर्मनी में हिटलर के ताना तानाशाही पूर्व शासन के उद्भव के पश्चात यह विचार राजनीतिक विमर्श में महत्वपूर्ण हो गया और कालांतर में एक राजनीतिक विचारधारा के रूप में स्थापित हुआ। सर्वाधिकार सर्वाधिकार शब्द का पहली बार प्रयोग स्वयं मुसोलिनी ने किया था। उसका प्रसिद्ध कथन है कि राज्य के बाहर कुछ नहीं, राज्य के ऊपर कुछ नहीं और राज्य के बिना कुछ नहीं। अतः सर्वाधिकारवाद एक सर्वशक्तिमान और निरंकुश राज्य का दर्शन है। मुसोलिनी और हिटलर के नाजी शासन में भी राज्य सर्वशक्तिमान था और हिटलर तथा मुसोलिनी दोनों के तानाशाही और अत्याचारी शासन को सर्वाधिकारवाद का पर्याय माना गया है। तो सर्वाधिकारवाद क्या है? एक राजनीतिक विचारधारा के रूप में इसका जो विकास हुआ, ये बीसवीं शताब्दी में विकसित हुआ। यद्यपि जो ये विचारधारा थी सर्वाधिकारवाद, इसकी <laughs> विशेषताएँ और प्रवृत्तियाँ सदैव ही विद्यमान थी। कितनों किंतु क्या हुआ कि इटली के जो मुसोलिनी थे और इटली के तानाशाह मुसोलिनी और जर्मनी के तानाशाह हिटलर के जो तानाशाही पूर्ण जो शासन था उस उसके शासन के उद्भव ये विचारधारा राजनीतिक विमर्श में महत्वपूर्ण हो गई। काल कालांतर में बाद में एक राजनीतिक विचारधारा के रूप में स्थापित हुआ। सर्वाधिकारवाद का शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम मुसोलिनी ने किया। उसने ये कहा था कि उसका जो फ़ेमस कोट है कि राज्य के बाहर कुछ नहीं, राज्य के ऊपर कुछ नहीं और राज्य के बिना कुछ नहीं। अतः सर्वाधिकारवाद एक सर्वशक्तिमान एवं निरंकुश राज्य का दर्शन है। अब हो गया जो सर्वाधिकारवाद है उसकी क्या क्या विशेषताएँ हैं। फ़र्स्ट हो गया शक्ति का संकेंद्रण या शक्ति का केंद्रीकरण। यह सर्वाधिकारवाद की मौलिक विशेषता है। कोई भी शासन सर्वाधिकारवादी हो सकता है यदि उसमें शक्ति को केंद्रित करने वाली प्रणालियों को स्थापित किया गया है। शक्ति और सत्ता इतनी घनिष्ठ हो जाती है कि एक व्यक्ति या कुछ व्यक्तियों के बाहर उसका अस्तित्व नहीं होता है। प्रायः सैनिक तानाशाही, साम्यवादी तानाशाही और अन्य प्रकार की व्यक्ति या समूह केंद्रित सत्ता प्रणाली को सर्वाधिकारवादी माना जाता है क्योंकि उसमें शक्ति का संकेंद्रण होता है। तो जो सर्वाधिकारवाद की पहली विशेषता ये है कि शक्ति का केंद्रीकरण, क्योंकि इसमें यह होता है कि शक्ति का केंद्रीकरण, शक्ति और सत्ता का केंद्रीकरण कुछ व्यक्ति या एक व्यक्ति के हाथ में होता है। देन दूसरा हो गया शक्ति पृथक्करण का अंत अंत सेपरेशन ऑफ़ जो पावर होती है उसका अंत होता है इसमें। आधुनिक काल में उदारवादी लोकतंत्र का विकास शक्ति पृथक्करण के मौलिक सिद्धांत पर आधारित आधारित था। मॉन्टेस्क्यू के सरकार की शक्तियों को, जो सरकार की शक्तियाँ हैं उसको व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में विभाजित करने का दर्शन दिया उन्होंने मॉन्टेस्क्यू ने। इस संबंध में ब्रिटिश शासन की प्रशंसा भी की मॉन्टेस्क्यू ने, और उसके बाद से ही मान लिया गया कि व्यवहार से ही से भी यह प्रमाणित हुआ कि शक्ति को संतुलित होना चाहिए और शक्ति संतुलन हो, होगी जब उसका विभाजन हो। शक्ति संतुलन तभी होगी क्या? तभी होगी जब उसका विभाजन हो और यह विभाजन एक दूसरे पर नियंत्रण रखे। जो व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका हो, उसमें क्या होना सर, शक्ति संतुलन होना चाहिए सरकार का, तो उसका एक दूसरे पर नियंत्रण हो तभी सरकार लोक, लोकतंत्र चल सकता है। अमेरिका संविधान में इसे खूबसूरती से अपनाया गया है। इसके बाद अधिकांश उदारवादी संविधानों में शक्ति पृथक्करण का आदर्श लोकतंत्र के पर्याय के रूप में स्वीकार किया गया है, जबकि सर्वाधिकारवाद शक्ति पृथक्करण के मौलिक सिद्धांत की क्या करता है, अवहेलना करता है, क्योंकि यह शक्ति के संकेंद्रण पर आधारित होता है। तो शक्ति पृथक्करण का जो सिद्धांत है उसका अंत है इसमें सर्वाधिकारवाद में। देन हो गया तीसरा हो गया विरोध की अनुपस्थिति। विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और सरकार का विरोध करने का अधिकार लोकतंत्र का आधार माना जाता है। जो सरकार की आलोचना और जो स्वतंत्रता है उसका विरोध करना क्या है, सरकार का स्वतंत्रता, सॉरी व्यक्ति विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ स्पीच और जो सरकार का विरोध करने का अधिकार क्या लोकतंत्र में माना जाता है। थॉमस हॉब्स ने व्यक्ति के जीवन पर आक्रमण की स्थिति में लेवियाथन के प्रति विद्रोह करने का अधिकार दिया। अथवा उदारवादी लोकतंत्र विरोध को विरोध को लोकतंत्र विरोध के द्वारा शासन को नियंत्रित करने के उपाय के रूप में देखता है, लेकिन सर्वाधिकारवाद में किसी भी प्रकार के विरोध को एक प्रकार की अनुशासनहीनता मानी जाती है। सरकार, शासन और सत्ता का विद्रोह देशद्रोह के श्रेणी में आ, माना जाता है। देशद्रोह अगर सरकार और सत्ता का विद्रोह करना क्या देशद्रोह की श्रेणी में माना जाता है सर्वाधिकार में। अथवा सर्वाधिकारवादी शासन में विरोध का कोई स्थान नहीं होता है। जितने भी सर्वाधिकारवादी शासन हुए हैं उनमें विरोध को बड़ी निर्ममता के साथ कुचल दिया गया है और विरोध करने के सभी अवसरों को समाप्त कर दिया गया है। यार चौथा हो गया भाव भावनात्मक आदर्श आदर्शात्मक राजनीति। यह सर्वाधिकारवाद की महत्वपूर्ण विशेषता है। मुसोलिनी, हिटलर और उसके बाद के तमाम तानाशाहों ने इतिहास और परंपराओं की परंपराओं से महान आदर्शों को निकालकर जनता के सामने रखा और उनको भ्रमित किया। महान आदर्शों और भावनात्मक नारों के आधार पर ही शक्ति का संकेंद्रण संकेंद्रण किया जाता है। यह सर्वाधिकारवाद की महत्वपूर्ण ताकत है। तो भावनात्मक आदर्शवाद आदर्श आदर्श आदर्शात्मक राजनीति होती है इसमें। देन होता है छदम शत्रु का भय। सर्वाधिकारवादी शासन प्रणाली वास्तव में जनता के सामने एक छदम शत्रु या कॉमन एनिमी को प्रस्तुत करती है। यह कॉमन एनिमी देश, राष्ट्र और समाज का शत्रु बताया जाता है। तो जो सर्वाधिकारवादी शासन प्रणाली होती है इसमें जनता के सामने क्या एक छदम शत्रु या कॉमन एनिमी को प्रस्तुत करता है और इसमें यह किया जाता है कि जो कॉमन एनिमी है उसको देश, राष्ट्र और समाज का शत्रु बताया जाता है और इस कॉमन एनिमी को समाप्ति और उससे रक्षा के लिए शक्ति को केंद्रित करने का दार्शनिक आधार तैयार किया जाता है। हिटलर ने ही काम यहूदियों के सामने रखकर ही किया। यहूदियों के प्रति तत्कालीन जर्मनी के समाज में अंतिम श्रेणी की नफरत पैदा की गई, जिससे कि यहूदियों के प्रति तत्कालीन जर्मनी के समाज में अंतिम श्रेणी की नफरत पैदा की गई, जिससे कि यहूदियों के प्रति किए जाने वाले अत्याचार के प्रति आम जनता में कोई सहानुभूति न रहे। अधिकांश तानाशाही व्यवस्था किसी न किसी प्रकार के छद्म शत्रु या नकली शत्रु का प्रस्तुतिकरण है। तो छद्म शत्रु का या कॉमन जो एनिमी है उसका भाई दिखाया जाता है। इस इस प्रकार के जो सर्वाधिकारवादी शासन होते है, होता है। Then छठा हो गया आज्ञा पालन आज्ञापालक समाज का निर्माण। सर्वाधिकारवादी सर्वाधिक सर्वाधिकार में एक आज्ञाकारी और अनुशासित समाज राजनीतिक समुदाय की अपेक्षा की जाती है। नागरिकों के अधिकार नहीं होते हैं, बल्कि केवल कर्तव्य होते हैं। उनका अधिकार ये है कि वे राज्य की आज्ञा का पालन करें। जो वर्ग या समुदाय या व्यक्ति राज्य की आज्ञा का अंधा अनुकरण नहीं करता, उसे देशद्रोही माना जाता है। अतः एक आज्ञापालक समा, सामाजिक और राजनीतिक समुदाय सर्वाधिकारवाद बने रहने के लिए आवश्यक है। सोचने, समझने, प्रश्न करने वाले समाज शासक वर्ग को हमेशा संकट में डाल सकता है। अतः सर्वाधिकारवादी आज्ञाकारी समाज की अपेक्षा करता है। तो आज्ञापालक समाज का निर्माण किया जाता है इसमें। Then हो गया, छठा हो गया समाज और नेतृत्व का महिमा मंडन। सर इसमें क्या किया जाता है? राज्य और जो नेतृत्व रहता है उसका महिमा मंडल किया जाता है। सर्वाधिकारवादी शासन में नेता आध्यात्मिक और करिश्माई शक्तियों से युक्त माना जाता है अथवा उसका निरंतर गुणगान किया जाता है। मुसोलिनी और हिटलर ने यही किया था। विश्व में जितने जितने भी जितने भी सर्वाधिकार, सर्वाधिकारवादी शासन हुए हैं, उनमें नेताओं के प्रति असीम श्रद्धा रखी जाती है। नेता करिश्माई होता है और करिश्माई नेतृत्व राज्य के समतुल्य हो जाता है। सर्वाधिकारवाद में नेता ही दल है और दल ही राज्य, और राज्य पूजनीय है और सर्वोच्च है। तो राज्य और नेतृत्व का जो महिमा मंडल किया जाता है सर्वाधिकारवादी शासन में। उग्र राष्ट्रवाद। सर्वाधिकारवादी शासन में राष्ट्रवाद की उग्र व्याख्या की जाती है। राज्य सर्वशक्तिमान है, उसे निरंतर विस्तारवान होना चाहिए। सर्वश्रेष्ठता का विचार प्रचारित किया जाता है और राज्य की श्रेष्ठता उसके निरंतर, उसके विस्तार में ही है। तो उग्र राष्ट्रवाद के राष्ट्रवाद का समर्थन होता है इसमें। Then हो गया धार्मिक, सांस्कृतिक और जातीय श्रेष्ठता इसकी विशेषता है। यह सर्वाधिकारवाद की एक प्रमुख विशेषता है। मुसोलिनी और हिटलर दोनों ने इसका पालन किया। हिटलर ने तो प्रजातीय श्रेष्ठता की समय सभी सीमाएँ पार कर दी और यहूदियों के प्रति अमानवीय अत्याचार किए। अन्य प्रकार के सर्वाधिकारवादी शासकों में भी जातीय, सांस्कृतिक, धार्मिक सर्वश्रेष्ठता की भावना प्रसारित की, जिससे लोग इतिहास, संस्कृति और सभ्यता की सर्वश्रेष्ठता की मिथ्या चेतना के भुलावा में रहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हो गया सर्वाधिकारवाद और जो सर्वाधिकारवाद की विशेषताएँ उसके बारे में हो गया वीडियो।